नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं हमन सुरय ने कहा है कि आज का दिन महतपून है क्योंकि आज सिश्कों के नियुक्ती हो रही है, हमने अब तक 20,000 से अधिक नौजवानों को हमने नियुक्ती पत्र दिये, उन्होंने कहा है कि हमने सरकार ठीक से समहाला भी नहीं था कि बैस्विक महामारी कुरोना ने हमें जकर लिया, पुरी दुनिया रूकी सी रह गई थी, विप्रित परिश्थितियों में भी हमने हार नहीं मानी, रात दिन सगज रहे, जार्खन के सीम ने कहा है कि कुरोना समाप्ती की ओर था, तो हमारे बिरोधियों ने अपनी हरक्ते सरू कर दी, अलग अलग संस्थावों के मद के सिघात लगा का सवयंत्र रच्ते रहे हैं, दिल्ली के लिए रवाना हुए हमन सुरेन, इंडिया के गरबंधन के नेताओ से करेंगे चुनावी चर्चा, मुख्यमंत्री हमन सुरेन बिधान सभा चुनाओ की रणनीती बनाने में जूट गए हैं, इस करम में उन्होंने स सुक्रवार की साम दिल्ली का रुख किया है, वे वहाँ इंडिया के नेताओ से मुलकात कर चुनाओ की रणनीती पर चर्चा करेंगे, जनकारी के अनुचार हमन सुरेन अपने दिल्ली प्रवास के दोरान कांग्रेस अध्यक्स मलिकार जुन खर गे, पुर्व अध्यक्स सो करेंगे, कांग्रेस के साथ बिधान सभा चुनाओ में सीटों के बटवारे पर भी बात होगी, कांग्रेस की दावेदारी अभी 33 बिधान सभा सीटों पर ही है, धुल्लू महतो समेत एगारक खिलाब एफायार दर्च, बागमारा के चिटाही राम राज मंदीर इसीत बिव जमीन को लेकर धनबाद के भाजबाद सांसर धुलू महतो समर्थ को द्वारा दोमन महतो के समर्थ को एवं महिलाव से मार पीट करने के मामले को मुख्य मंतरी हमाशुरे ने संग्याल लेते हुए करवाई के निदेस दिया है, इधर मुख्य मंतरी के संग्याल लेते ही पहली प्रत्मी की है बता दे इस मामले को लेका ढूलू समर्थक महिला ने बेरमो के बिधायक कुमार जैमंगल उर्फ अनुप सिंग कांग्रेस जीला अध्यक संतोस कुमार सिंग समे 16 लोग खिलाप बरोरा थाना में लिखी सिकायत की है पुलिस अभी इस सिकायत की जाच कर नकसलियों ने बजार में हडिया पी रहे युवक को मार दी गोली जारखन के पच्मी सिम्हुम जीले के सोनुआ धाना छेत्र के नकसल परहावीत लोग पंचायत के बिहर गाव नचल्दा में नकसलियों ने कनपटी में गोली मार कर युवक की हत्या कर दी है इसके साथ ही युवक की बाइक में भी आग लगा दी एग हटना गुरू वार की साम की है जनकारी के मुताबिक युवक सोनुआ की ओर से अपाची बाइक से नचल्दा गाव पहुंचा था वाई स्कूल के पास लगी ग्रामिन होट में हडिया पी रहा था उसी समय करीब आधा दरजन न देश में बना रहे है पहचान रांची बिश्व बिद्याले का 65 वर्स अपना दीवस समारो मुराबादी परिशरी स्थीत आर्यवट सभागार में धूमधाम से मनाया गया मुख्याती थी रांची के सांसत सह केंद्री रक्षा राजमंद्री संजय सेट ने कहा है कि कि किसी खेल एवाम एजन एस-एस के छात्रों को प्रुसकार रासी देकर समानित किया राजी बिश्व बिश्व बिद्याले के कुलपती प्रुफेसर डाक्टर अजीत कुमार सीनहा ने केंद्री रक्षा राजमंद्री संजय सेट को सौल अस्मिती चीन और पुस्प गुशा देक रहा है कि सरकार की प्राथमिक्ता खेतों तक सीचाई का पानी उपलब्ध कराना है इसके लिए स्वार उर्जा पर आधारी सीचाई योजनाओं की शुरुआत की जाएगी ताकि खेतों तक पानी पहुंचाया जा सके सरकार की तरफ से स्वार उर्जा आधारी थाजारी बा तक दोरान परदेश के किसानों को सालों भर सिचाई की वेवासा उपलब्त कराने और पाइपलाइन अधारी सिचाई वेवासा लागू करने की ज़रत पर जोर दिया है जार्खन में 15 जुलाई से नेहरू कॉप होकी परत्योगिता जार्खन में नेहरू कॉप होकी परत्योगिता जार्खन सिक्षा पयोना परिशत के तत्वाधान में आयोजीत किया जाएगा परत्योगिता को लेकर विभाग ने गाईलें जारी कर दिया है जारखन में जीला अस्तर ये नेहरू का परत्योक्ता 15 से 20 जुलाई तक आयोजीत की जाएगी वहीं राज अस्तर ये परत्योक्ता 24 से 27 अगस तक खेला जाएगा राज अस्तर पर परत्योक्ता जीतने वाली टीम राश्ट्री ये परत्योक्ता में जार्कान का परत्योक्ता करेगी नहरू कॉप में बाला कॉर्ग में अंडर 15 और 17 के लिए परत्योक्ता आवेजित होगी पहले चरण में हमने स्कूल आप एक्सिलेंस बनाया ऐसे स्कूलों की संख्या बढ़ाई जाएगी उन इस्कूलों के लिए अब एक्सिलेंट टीचर दे रहे हैं उमीद है नए सिक्षक एक्सिलेंट रियल्ट भी देंगे मुख्यमंत्री सुकरवार को रांची के परभात तरह मैदान में 15 सव असनत कोतर प्रसिक्षी सिसको के नियुक्ति पत्र देने के लिए आयोजी समारों में बोल रहे थे बदादे मुख्यमंत्री ने कहा है कि इससे पहले भी लगभग 20 सेयर नियुक्तिया की गई है वहीं कौसल विकास के माद्यम से संगठित और संगठित छेत्रों में भी 60 हैर से अधिक नियुक्तिया की गई है जनम पर्मान पत्र के लिए अब मा पिता का अधार अनिवारे बच्चों का जनम पर्मान पत्र बनवाने के लिए अब माता पिता दोनों का अधार अनिवार कर दिया क्या है नई बेवास था सिविल रईस्ट्रेशन पोर्टल में बदलाव के साथ लागू हो गई है इससे पीता परणपत्र बनवाने के बाद भी तीथी वजल कर नए परणपत्र के लिए आवेदन करते थे रांची नगर निगम के एक अधिकाई ने बताया है कि पुराणी बेवास्था में कई परीजन खाज कर इस्कूलों में नवांकन आदी के लिए बच्चे का जर्म परणपत्र बनाने के बाद भी फिर नए परणपत्र के लिए आवेदन करते थे जो सिस्टम में फिल्टर नहीं हो पता था लेकिन नए बेवास्था से फरजी जर्म परणपत्र पर रोक लगेगी जारखन में 426 पदों पर डाक विभाग में होगी बहाली डाक विभाग में 426 पदों पर बहाली की जाएगी कोलान से भैकेंसी जेनरेट का निदे साले को भेज दिया गया है डाक विभाग के सिम्भूम रीजन के वरिष्ट डाक अधिक चक परमानंत कुमान ने इसकी जनकारी दी है फरजी मैट्रिक सर्टिफिकेट से निउक्त अब तक 38 लोगों की बहाली रात कर दी गई है इस करण डाक विभाग में निउक्ती की तियारी की जा रही है डाक विभाग के कोलहान में फरजी सर्टिफिकेट से निउक्त कुम 38 लोगों की बहाली रात कर दी गई विश्व विद्याले से वेरिफिकेशन रिपोर्ट आने के साथ ही बहाल लोगों से इस्थीपा ले लिया जा रहा है और उन्हें हटा दिया जा रहा है इस तरह अब तक कुल 38 लोगों की निउक्ती रात कर दी गई है अनाज गोदाम का निरिक्षन करने पहुँचे मंत्री नराज खाद सरजनी की बित्रन एवं भुखता मामले विभाग के मंत्री का पदभर समानले के बाद बनना गोपता रांची के कट्रूज थीत जे ए सेफ एवं सी एस सी एल गोदाम का अचक निरिक्षन करने पहुचे गोदाम में गंदगी और वहां की जिम्मेदार अधिकारियों का नोपस थीती को मंत्री ने गंभीता से लिया है अनाज की बोरियों का वजन कराया गया तो उसमें भी कमी मिली है यह सब देकर मंत्री बनना गोपता भढ़क गया और कहा है कि जिम्मेदार लोगों पर करवाई होगी गोदाम में अनाज सड रहा था उन्होंने दाल की बोरियों चिन्नी और दूसरे समान को जैसी भी की साहता से जमीन खोद कर निकाला गया मंत्री ने अनाज के सडने के मामले पर करवाई की बात कही है मंत्री बना गुपता के पहुंचने और कुछ देर इंतियार करने के बाद आपूर्तिन निगम लिमिटेट के पता अधिकारी को फोन किया गया कुछ अधिकारी हापते हुए गोदाम पहुंचे वहीं खामियों से नराज मंत्री ने स्टोक का मिलान करना सुरू किया आलमगीर आलम मामले में निचली अधालत ने लिया संग्यान इडी कोर्ट ने टेंडर आवंटित होने के बाद कमिशन से प्राप्त रासी का मनी लॉंडरिक करने के आरोपित पूरो मंत्री आलमगीर आलम सही तीन आरोपितों के खिलाब दाखिल चारशिट पर संग्यान ले लिया है इडी ने चार जुलाई को तीन हजार को रुपए की प्रोसीड ओफ क्राइम में चारशिट दाखिल की है जिसमें अलमगीर आलम के साथ उनके आपस सचीव रहे संजीव कुमार लाल यह नौकर जहांगीर आलम का नाम सामिल है जिस पर अदालत ने संग्यान लिया है मामले में जेल में बंद तीनों आरोपितों को वीडियो कंफरेंसिंग के मादम से अदालत के समक्ष पेस किया गया अदालत ने अगली पेसी किती थी 25 जुलाई को निधारित की है इसी मामले में पुर्वस से जेल में बंद ग्रामिन विकास विभाग के निलामबिच चीप इंजिनियर बिरेंदरे राम सही छा की भी वीची से पेसी हुई है सरजु राय की हमांत सुरें से मुलकात ने बढ़ाई सियासी टेंसान विधान सवाचुनाओ को लेकर भाजपा की बढ़ी से क्रेता के बिश दल के कई नेता मिलकर अपना धड़ा बना सकते हैं इसमें वैसे लोग सामिल है जीन की अंदेखी हालिया लोग सवाचुनाओ में की गई है वे आगामी बिधान सवाचुनाओ में भी आपने लिए बेहतर भवी से नहीं देखते हुए एक जुट हो रहे हैं ताया घटना करम में बहरा गोड़ा के पुरो विधायक और भाजपाक के परदेश प्रवक्ता कुनाल साडांगी ने पार्टी छोड़ दिया है साडांगी जमसेत पुरलोग सभा छेतर से परत्यासी बनने की दोड में थे उन्हें काम्याभी नहीं मिली उसी वक्त उन्होंने पत्याग दिया था पूरुव केंदृ मंत्री अस्वन सिन्हा और उनके पुत्र जयन सिन्हा भी इसी कड़ी का हिसा है जयन सिन्हा जारीबाक्शन सद्येश थितर से टीकर नहीं मिले के क़ारण उदासीन रहे है वे परचार अभियान से भी दूर रहे उन्हें पार्टी की ओर अस्पस्टी करण पूछे जाने पर भी विवाद हुआ ये अस्वन्त सिन्हा की भाजपा बिरोध की राजनीती जग जाहिर है जारखन में हिंसक हुए टाना भगात जारखन के पिपरवार में 4 साल पुराने जमीन विवाद की वज़ा से गांधी की अनुयाई टाना भगत हिंसक हो गए है सुक्रवार को दो पक्छो के बिच हुए हिंसक जड़प में 29 लोग घायल हो गए मामला रांची 14 सीमा परिष्थीत पिपरवार थाना चेत्र कहा है कल्यानपुर वा कारो गाउं के सीमांत चेत्र में सुबा शुरू हुए जमीन विवाद ने हिंसक रूप ले लिया दोनों पक्छो की ओर से मार पीट में सरिया, लाठी, डंटे, कुलहारी, कुदाल और गुलेल का जम का इस्तिमाल हुए किसी का सीर्फटा तो किसी के हाथ पैर में चोट लगी है हिंसक जरब की सुचना पाते ही पहुंची पिपरवार की पुलिस टीम ने दोन पक्छो को सांत कराया है जार्खन आंदोलनकारी संग के जिला अध्यक्ष बने मनोरत मरांडी जार्खन राज आंदोलनकारी संग जाम तळा की बैठक शुक्रवार को गांधी मैदान में मनोरत मरांडी के अध्यक्षता में हुई है इस अशर पर जाम तळा जीला इकाईक का गठन किया गया सरसमाती से मनुरत मरांडी को अध्यक्ष रोबिन मिर्था वा आनंद लाल मरांडी को उपाध्यक्ष बनाया गया वही अनिल सुरेन को सचीव साचीव रामलाल मरांडी और को साध्यक्ष रोहनी मरांडी को बनाया गया है HEC को सौप दे केंद्रे सरकार सियम हमांत मुख्यमंत्री हमांत्री ने सुक्रोगो परभात तरा ग्राउन में बड़ी बात कहा दिया उन्होंने कहा एक मिलीत प्रायस से हो चुके भारी अभियंत्रन निगाम यदि केंद्रे जारखन सरकार को दे दे तो हम उसकी किस्मत सवार देंगे मुख्यमंत्री ने कहा है कि 60 के दसक में जब HEC बना होगा उस समय 35 से 30 हजार लोग इस कंपनी में काम करते रहे होंगे आज 10 से 11 हजार लोग भी आना ही है इस उद्यों को बचाने की जिमेदारी राज सरकार की नहीं है राज सरकार की छामता भी नहीं है कि इतने बड़े उद्यों को चला सके लेकिन भारत सरकार अगर जारखन को इसी सोप दे तो हम फिर से इस सवार लेंगे नौकरिया की बहार ला देंगे मुख्यमंद्री ने कहा केंद्रेक की मोधी सरकार के कारेकाल में यारपोट बिग गया रेल बिग गया बंदरगा बिग गया कई उद्योगों को बेचने के त्यारी चल रही है भी निवेस का कारेकरम चल रहा है मुक्षमंद्री ने कहा है कि और बेवस्था की हालात ऐसी है कि हमारा रूपया डॉलर के मुकाबले पैर के बल भी खाड़ा नहीं हो पा रहा है धन्यवाद